रिसेंट टाइम्स में बहुत लोगों ने इंडिया को क्रिटिसाइज किया था कि इंडिया की साउथ एशिया की फॉरेन पॉलिसी फेल हो चुकी है, लेकिन लोग ये नहीं समझते हैं कि इंडिया की साउथ एशिया की पॉलिसी फेलियर नहीं रही है, बल्कि साउथ एशिया के जो कंट्रीज हैं वो इंडिया को फेल कर देते हैं। बिकॉज हमेशा से इंडिया का एक बड़ा दिल रहा है। इंडिया ने बहुत हद तक जितने भी कंट्रीज जिनको किसी तरीके की प्रॉब्लम थी, चाहे वो इकोनॉमिक प्रॉब्लम हो, ह्यूमैनिटेरियन प्रॉब्लम हो, India has always help them. चाहे वो पैंडेमिक के समय वैक्सीन सप्लाई करना हो या चाहे वो nepal में अर्थक्वेक हो, तब भी इंडिया ने बहुत हद तक मदद किया है। बट ये सारे कंट्रीज उन फायदे और उन मदद को भूल जाते हैं और इलेक्शन के समय हमेशा से Anti India Politics करने लगते हैं। पाकिस्तान का तो हालत आपको पता होगा, इसी कारण आज पाकिस्तान किस स्तर पे गिर चुका है। श्रीलंका Anti India किया, बट स्टिल इंडिया ने बहुत बड़ा हेल्प किया। bangladesh में अभी आप देखो Anti India सेंटिमेंट चल रहा है मोहम्मद यूनुस के रेजीम के अंदर, और nepal में केपी शर्मा ओली रिसेंटली पावर में आए हैं, जो कि कम्युनिस्ट पार्टी के मेंबर हैं और प्रो चाइना रहे हैं और Anti India स्टेटमेंट रखा है इन्होंने। इनफैक्ट इंडिया के साथ केपी शर्मा ओली ने एक बॉर्डर डिस्प्यूट को भी स्टार्ट किया था। बट इन सारे चीजों के बाद अगेन इंडिया ने एक्सपोज किया है उन लीडर्स को जो लीडर्स इंडिया के क्रेडिबिलिटी के बारे में सवाल उठाते हैं। आज उसी के बारे में हम लोग बात करेंगे। एक हिस्टोरिक एग्रीमेंट हुआ है जहां पर nepal, इंडिया और bangladesh ये तीनों country cross border electricity trade को कंडक्ट करेंगे। ये एग्रीमेंट बहुत ही लैंडमार्क एग्रीमेंट है जहां पे ये बताता है कि इंडिया ने किस तरीके से nepal और bangladesh दोनों को एक बहुत बड़ा गिफ्ट और मदद दिया है। आगे बढ़ने के पहले एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन कि Unacademy IAS का चौथा ऑफलाइन ब्रांच पटना में स्टार्ट हो चुका है। न्यू दिल्ली के करोल बाग में हमारे बैचेस 24 अक्टूबर, मुखर्जी नगर में हिंदी मीडियम के बैचेस 21 अक्टूबर और प्रयागराज में दोनों mediums batches in specific date को स्टार्ट होने जा रहे हैं। Unacademy IAS comprehensive GS course के अलावा optional course, CSAT, essay writing, comprehensive current affairs, full length test series, ये सारे फैसिलिटीज को प्रोवाइड करता है। इन सारे इन्फॉर्मेशन के लिए आपको हमारे ऑफलाइन ब्रांचेस पे विजिट करना होगा, या नहीं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं जहां पे आपको ये सारे इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड किए जाएंगे। अब ये एग्रीमेंट जो हुआ है nepal, india, bangladesh के बीच में, ये एक ट्राइपार्टाइट एग्रीमेंट है। तीन कंट्रीज के बीच में एग्रीमेंट हुआ है जिसमें क्रॉस बॉर्डर इलेक्ट्रिसिटी ट्रेड किया जाएगा। क्रॉस बॉर्डर का मतलब इलेक्ट्रिसिटी का सप्लाई एक कंट्री से दूसरे कंट्री में। ये एग्रीमेंट साइन किसके बीच में हुआ है? nepal इलेक्ट्रिसिटी अथॉरिटी, एनटीपीसी और bangladesh पावर डेवलपमेंट बोर्ड में। ये तीनों के बीच में ये समझौता काठमांडू में हुआ है। इस एग्रीमेंट में है क्या? इस एग्रीमेंट में आपको पता है कि एक तरफ जो nepal है ये एक एनर्जी सरप्लस कंट्री है।
क्यों? बिकॉज इसके पास पानी के सोर्सेज बहुत ज्यादा हैं, तो हाइड्रो इलेक्ट्रिक एनर्जी बहुत प्रोड्यूस करता है। दूसरी तरफ bangladesh जो रिसेंट टाइम्स में बहुत बड़े इलेक्ट्रिसिटी शॉर्टेज से गुजर रहा है, अब इसको अगर इलेक्ट्रिसिटी चाहिए तो वो कहां से लेगा? तो एक तरफ nepal जिसके पास एनर्जी सरप्लस है, दूसरी तरफ bangladesh जिसके पास इलेक्ट्रिसिटी शॉर्टेज है। nepal के साथ एक प्रॉब्लम है कि उसकी इकोनॉमिक स्लो डाउन हो चुकी है और उसको पैसे कमाना है, उसको एक्सपोर्ट बढ़ाना है। तो nepal जो है उसको वो चाहता है कि जो सरप्लस एनर्जी है वो किसी दूसरे कंट्री को बेचे। इंडिया भी nepal से कुछ हद तक इलेक्ट्रिसिटी खरीदता है। अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या कहा है कि आप nepal जो है वो इंडिया के थ्रू bangladesh को पावर सप्लाई कर सकते हैं, जिससे bangladesh का इलेक्ट्रिसिटी शॉर्टेज फुलफिल होगा और nepal कुछ पैसा कमा सकता है इस इलेक्ट्रिसिटी को बेचकर। तो इंडिया ने यहां पे एक स्टैंड लिया है। वो इंडिया जिसके अगेंस्ट bangladesh में इस समय Anti India चल रहा है, वो nepal जो अभी केपी शर्मा ओली के अंदर है, बट स्टिल इंडिया ने ऐसे चीजों को पॉलिटिक्स की वजह से नहीं रोका। इनफैक्ट इंडिया ने यह कहा कि ठीक है, nepal जो है वो bangladesh तक इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई कर सकता है वाया इंडिया, इंडिया के थ्रू होते हुए। सो nepal जो है वो अपने सरप्लस इलेक्ट्रिसिटी को bangladesh भेजेगा from June 15 to November 15 every year, जो मानसून वाला समय होता है जब nepal के पास खूब बारिश होती है, जिसकी वजह से हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी ज्यादा होती है। ये बहुत सारे फेजेस में किया जाएगा। पहले फेज में 40 megawatt, megawatt hydro electricity Bangladesh को भेजा जाएगा via, from Nepal via India. ये जो एग्रीमेंट है ये 2014 से इसकी बात चल रही है। इनफैक्ट जो सार्क है, साउथ एशियन रीजनल ऑर्गेनाइजेशन, उसने सबसे पहली बार इस तरीके के रीजनल एनर्जी कोऑपरेशन फ्रेमवर्क के बारे में बात किया था। But because of Pakistan SAARC जो है वो अब उतने अच्छे से काम नहीं कर रहा। इनफैक्ट 2016 के बाद सार्क के लीडर्स नहीं मिले हैं। तो अब यही रीजनल एनर्जी कोऑपरेशन फ्रेमवर्क के अंदर ये तीन कंट्रीज मिलके एक तरीके का कोऑपरेशन एग्रीमेंट किए। ये क्या दिखलाता है? ये बताता है इंडिया का, अगेन मैंने पहले भी कहा कि India is the biggest helper in this particular area. India को आपके पॉलिटिक्स और पॉलिटिकल पार्टी से कोई मतलब नहीं आता है। When it comes to the help to the people, India हमेशा से वहां के लोगों के लिए खड़ा रहा है, चाहे आप किसी भी पार्टी के लिए हो, बट इंडिया हमेशा से वहां के जो लोकल पीपल हैं उनका डेवलपमेंट कैसे हो, उनका ग्रोथ कैसे हो, इसके लिए हमेशा से सरकार खड़ी हुई है। ये जो रिक्वेस्ट है nepal और bangladesh का, ये इंडिया को लास्ट ईयर आया था, एक रिक्वेस्ट आया था कि क्या आप अलाउ करिएगा। इंडिया इस समय चाहता तो मना कर देता, क्योंकि bangladesh यही कर रहा है। आप देखो किस तरीके से माइनॉरिटीज और इन चीजों के अटैक हो रहा है, बट स्टिल इंडिया ने अपने पॉलिटिक्स को नहीं आया, रादर इंडिया ने वहां के लोगों के लिए इस तरीके का स्टेप उठाया। ये बताता है कि ये जो लीडर्स हैं, सो कॉल्ड लीडर्स, जो Anti India प्रोपोगंडा चलाते हैं, हमेशा से कहते हैं कि इंडिया जो है वो उनके डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में इंटरफेयर करता है, इंडिया एक बिग ब्रदर है, rather India is neither big brother, neither India meddles in your domestic politics, rather India is a protector of the rights of the people in your country.
और इनफैक्ट आपको पता है कि मुइजू भी अब इंडिया आ चुके हैं। इंडिया ने उनको करेंसी स्वैप एग्रीमेंट के अंदर डॉलर को हेल्प प्रोवाइड करेगा। श्रीलंका, जिनको इंडिया ने चार बिलियन डॉलर का मदद पहुंचाया इस पूरे पैंडेमिक, इस पूरे क्राइसिस में। अब ये चीजें बताती है कि एनडीए इंडिया का जो डिलेमा है साउथ एशिया में वो तीन है प्राइमरीली, कि इतने चीज इंडिया कर रहा है but despite all these things India का एक बहुत बड़ा डिलेमा है साउथ एशिया में। पहला डिलेमा है anti India regime South Asia में आ चुके हैं, ये इंडिया को हमेशा से एक डिलेमा कॉज कर रहा है। दूसरा एक स्ट्रक्चरल इशू है, चाइना का इन्फ्लुएंस बहुत बड़ा है, बिकॉज ये सारे कंट्री जो हैं, इनके जो लीडर्स हैं जो एंटी इंडिया हैं, वो इंडिया का डर फैलाते हैं और इसी डर और इन चीजों का फायदा चाइना उठा के अपना इन्फ्लुएंस को साउथ एशिया में बढ़ा रहा है। और इन सारे चीजों का जो नेट इंपैक्ट है वो है कि इंडिया जो है वो जियोपॉलिटिकली लॉक्ड हो गया है एक साउथ एशिया में। इंडिया को बनना है विश्वगुरु, इंडिया को बनना है विकसित भारत, उसके लिए इंडिया को अपने होराइजन्स को बढ़ाना होगा। बट इन कंट्रीज और इन लीडर्स की वजह से और चाइना के आने की वजह से इंडिया जो है वो ट्रैप हो गया इस पर्टिकुलर ज्योग्राफी में। तो इंडिया जितना भी कर ले, वहां के जो लीडर्स हैं वो इन चीजों को कभी रियलाइज नहीं करते हैं। फेवर तो छोड़ो, कम से कम एक्सेप्ट भी नहीं करते हैं। मुसीबत होता है इंडिया से मदद मांगते हैं। मुइजू को आप देख लो, एंटी इंडिया कैंपेन किया, अभी इंडिया आया, इंडिया तब भी मदद किया, बट यही मुइजू अगेन इलेक्शन आएगा, फिर से एंटी इंडिया सेंटिमेंट आएगा। और ये इसीलिए हो रहा है बिकॉज मेजर पावर राइवलरी इस समय चाइना जो है, जो कि एक एक्सपायरिंग हेजेमेंट है, वो साउथ एशिया में आने की वजह से इस पूरे एरिया को कॉम्प्लेक्स किया है। पहले ये एरिया एक, एक एरिया में जितने भी कंट्रीज थे वो सबको एक ब्रदरली रिलेशन से देखते थे, बट आज सभी कंट्रीज इंडिया को बैलेंस कर रहे हैं चाइना की मदद से। शशि थरूर अपनी किताब पैक्स इंडिका में कहते हैं कि इन कंट्रीज के और इन लीडर्स को यह समझना बहुत जरूरी है कि इंडिया जो आने वाले टाइम में एक विश्व गुरु बनने वाला है, विकसित भारत बनने वाला है, ये उनके लिए एक थ्रेट नहीं है, रादर ये उनके लिए अपॉर्चुनिटी है कि वो भारत के राइज में अपना राइज भी इंश्योर कर सकते हैं। इसलिए इन कंट्रीज को कभी भी ये नहीं सोचना चाहिए कि भारत का भारत आगे बढ़ेगा तो भारत से हमें डरना चाहिए। रादर इन कंट्रीज को ये समझाना जरूरी है कि Bharat rise is not a crisis for you, rather a opportunity for you. इसलिए जस्टिस एस मुगोलकर एक सुप्रीम कोर्ट के जज थे जिन्होंने एक बहुत फेमस जजमेंट दिया था जिसमें कहा था dogs may bark the caravan will pass. यही इंडिया की डिप्लोमेसी को आज गाइड करता है इनफैक्ट कि ये लीडर्स, ये पॉलिटिकल पार्टीज, ये एंटी इंडिया, ये एक तरीके के प्रो चाइना, ये सब करते रहेंगे। इस तरीके के people will come and shout, but India's diplomacy को ये हमेशा समझ में आना चाहिए कि हमारा डिप्लोमेसी कंटिन्यू रहना चाहिए, because our diplomacy is not for a political party, our diplomacy is for the people of that country. आप देख लो अफगानिस्तान में।
कितना ज्यादा हमने अफगानिस्तान के लोगों को मदद किया, इसलिए आज तालिबान आ भी गया, इससे कोई फर्क नहीं पड़ा इंडिया को, बिकॉज अफगानिस्तान के लोग इंडिया को चाहते हैं। तो इंडिया की जो डिप्लोमेसी है वो हमेशा से प्रो पीपल रही है rather than pro country, pro political party. इसलिए India's diplomacy will continue taking in concern of the people rather than political party. तो आप अपना व्यू बताएं कि क्या इंडिया को ये मदद कम कर देना चाहिए? क्या ये जो लीडर्स हैं मोहम्मद यूनुस, खालिदा जिया या केपी शर्मा ओली, ये सब जो एंटी इंडिया करते हैं, तो क्या इंडिया को वहां के लोगों का मदद नहीं करना चाहिए? क्या इंडिया को एक बड़ा दिल नहीं दिखलाना चाहिए? तो इंडिया का क्या पॉलिसी होना चाहिए साउथ एशिया में, इसके बारे में आप जरूर कमेंट बॉक्स में बताएं। अच्छा लगे तो लाइक करिएगा। See you again in the next video. Till then good bye, take care and best wishes.